एक बार फिर COVID का नया वेरियंट दुनिया को डरा रहा है अमेरिका, डेन्मार्क और इसराइल जैसे कंट्रीज में नय वेरियंट BA.2.86 के केस सामने आ चुके है World Health Organization के मताबिक COVID के सभी वेरियंट में समय के साथ बदलाव देखी गए है इसलिए नय वेरियंट को समझने में अभी थोड़ा वक्त लग सकता है हलागे इस पर पूरी नजर बनाए हुए है फिलाल अभी तक जितने भी पेशेंट मिले हैं उनमें दिखने वाले सिम्टम्स के बेसिस पर इसका इलाज किया जा रहा है एक्सपर्ट ने इस वेरियंट के कुछ सिम्टम्स भी बताया है जैसे सिर में दर्द या बॉडी पेइन की समस्या हो सकती है तेज बुखार, खासी और ठकान होना काफी कॉमन सिम्टम है बीए पॉइंट 2.86 की चपेट में आने पर गले में खराश, दर्द, खाना निगलने में समस्या हो सकती है कोवीट का नया वैरियंट डाजेशन प्रोसेस को भी बिगार सकता है इससे पेट दर्द, डाइडिया और उल्टी जैसे सिम्टम भी नज़र आ सकता है सास लेने में दिक्कत और गले में कफ जम, नए कोवीट वैरियंट के पेशेंट में भूग की कमी देखने को मिलती है कुछ पेशेंट की सुने की कैपसिटी कम हो सकती है अब जानते कि आकिर भारत में कितना खतरनाक है ये कोवीट का नया वैरियंट अब अगर कोवीट के नए वैरियंट बीए पॉइंट 2.86 को लेकर भारत की बात करें तो अभी तक देश में इस वैरियंट का एक भी केस सामने नहीं आया है हलांकि इनफेक्टेट कंट्री से आने वाले लोगों की कॉंटेक्ट में आने से यहां भी ये वैरियंट फैल सकता है इसलिए डॉक्टर और हेल्थ एक्सपर्ट जरूरी सावधानी बरतने को कह रहे हैं नए कोविट वेरियंट से सुरक्षित रखने के लिए यहां कुछ टिप्स है जैसे पब्लिक प्लेसिस पर जाने से बचें, मास्क लगाना ना भूलें, खाते या चीकते समय मूह ढगें कुछ भी खाने से पहले और बाद में हाथ को अच्छी तरह से सावुन से वाश करें घर में बच्चे, प्रेगनेंट महिला या मुज़र्गों का खास खयाल रखें आसपास साफ सफाई बनाए रखें, किसी बिमार के फिजिकल कॉंटेक्ट में आने से बचें कोविट के नए वेरियंट से बचने के लिए इम्म्यूनिटी बढ़ाएं और बेहतर डाइट को फॉलो करें